नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम web browser को समझने वाले हैं। Web browser जो कि एक एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है, जो हमें किसी वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। Web browser, वेब का मतलब होता है इंटरनेट, वेब का मतलब होता है इंटरनेट, और ब्राउज करने का मतलब होता है किसी चीज को सर्च करना, किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करना। तो web browser इसके नाम से ही समझ में आता है, वेब मतलब होता है इंटरनेट और ब्राउज करना मतलब होता है किसी चीज को सर्च करना, सिलेक्ट करना। तो इंटरनेट पर किसी इंफॉर्मेशन को, किसी जानकारी को सर्च करने के लिए, सिलेक्ट करने के लिए हम web browser का यूज करते हैं। जब भी हमें Computer System पर, मोबाइल पर, लैपटॉप पर कोई वेबसाइट ओपन करनी होती है, कोई इंफॉर्मेशन सर्च करनी होती है, तो पहले हम एक web browser ओपन करते हैं, जैसे कि Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera Mini, यह सभी web browser होते हैं। तो यूजर किसी भी एक web browser को ओपन करता है और उसमें किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन को सर्च करता है। जब यूजर किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करता है तो यूजर की रिक्वेस्ट वेब सर्वर पर जाती है और सर्वर से यूजर की रिक्वेस्ट के आधार पर इंफॉर्मेशन को सर्च करके स्क्रीन पर शो किया जाता है। तो यदि यूजर इंटरनेट पर किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करना चाहता है, किसी वेबसाइट को ओपन करना चाहता है, तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। उस सॉफ्टवेयर को कहा जाता है web browser. यदि हमें कोई भी वेबसाइट ओपन करनी है, इंटरनेट पर कोई इंफॉर्मेशन सर्च करनी है, तो हमारे Computer में, लैपटॉप में या मोबाइल में एक web browser का होना आवश्यक होता है। सभी प्रकार के Competitive Exam में कुछ प्रश्न web browser से संबंधित होते हैं, तो आज की वीडियो में हम web browser को समझने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, देखते हैं web browser होता क्या है। Web browser एक एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है, एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है या फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। सॉफ्टवेयर दो कैटेगरी में होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर वह होते हैं जो सिस्टम के लिए आवश्यक होते हैं, जबकि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वह होते हैं जो यूजर के लिए आवश्यक होते हैं, यूजर की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। तो web browser एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है, मतलब यह यूजर की रिक्वायरमेंट को पूरा करता है। Web browser को browser भी कहा जाता है। Web browser को हम browser भी कह सकते हैं शॉर्ट में। Web browser को browser भी कहा जाता है। Web browser का उपयोग किसी वेब पेज या वेबसाइट को ओपन करने के लिए किया जाता है। यदि हमें अपने Computer पर, लैपटॉप पर, मोबाइल पर किसी वेबसाइट को या वेब पेज को ओपन करना है तो उसके लिए हम web browser का उपयोग करते हैं।
Web browser इंटरनेट से किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए उपयोग किया जाता है। यदि हमें इंटरनेट पर किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन को सर्च करना है, किसी वेबसाइट को ओपन करना है, तो उसके लिए हम web browser सॉफ्टवेयर का उपयोग करते हैं। वेबसाइट को ओपन करने के लिए वेबसाइट के यूआरएल को, यूआरएल मतलब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जो प्रत्येक वेबसाइट का एक यूनिक एड्रेस होता है। किसी भी वेबसाइट को उसके यूआरएल से पहचाना जाता है, आइडेंटिफाई किया जाता है। तो हमें जो भी वेबसाइट ओपन करनी होती है, हम उस वेबसाइट के यूआरएल को web browser के एड्रेस बार में टाइप कर देते हैं। वेबसाइट को ओपन करने के लिए वेबसाइट के यूआरएल को, यूआरएल मतलब उसके एड्रेस को, उसके पते को web browser के एड्रेस बार में टाइप किया जाता है। web browser को क्लाइंट computer पर इंस्टॉल किया जाता है। जो हमारा computer होता है, लैपटॉप होता है, मोबाइल होता है, वह एक क्लाइंट computer की तरह वर्क करता है। तो जो web browser है उसको क्लाइंट computer पर इंस्टॉल किया जाता है और यह वेब सर्वर से इंफॉर्मेशन को फैच करता है। हमारे computer पर, लैपटॉप पर या मोबाइल पर web browser इंस्टॉल होता है, लेकिन जब भी हम किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करते हैं तो browser वेब सर्वर पर, वेब सर्वर मतलब एक ऐसा computer जो इंटरनेट से जुड़ा हुआ है और इस पर सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। हम इंटरनेट पर जो भी इंफॉर्मेशन सर्च करते हैं वह किसी न किसी वेब सर्वर पर स्टोर होती है। तो web browser क्लाइंट computer पर इंस्टॉल होता है, लेकिन यह इंफॉर्मेशन को कहां से सर्च करता है? वेब सर्वर से फैच करता है, मतलब सर्च करता है, और सर्च करने के बाद यूजर की स्क्रीन पर दिखा देता है। Web browser यूजर के द्वारा सर्च की गई इंफॉर्मेशन को वेब सर्वर से फैच करता है और यूजर के web browser स्क्रीन पर शो करता है। आप browser पे जो भी सर्च करते हो, इंटरनेट पे जो भी सर्च करते हो, उसका रिजल्ट, उसका आउटपुट भी हमें web browser की स्क्रीन पर शो किया जाता है। जो web browser हम यूज कर रहे होते हैं उसी से हम इंफॉर्मेशन को सर्च करते हैं और उसी पर हमें आउटपुट भी डिस्प्ले किया जाता है। Web browser H T T P, H T T P का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। जो web browser है वह एच टी टी पी प्रोटोकॉल के माध्यम से वर्क करता है। मतलब यह इंटरनेट पर किसी भी इंफॉर्मेशन को सर्च करने के लिए, सिलेक्ट करने के लिए एक प्रोटोकॉल भी उपयोग करता है। उस प्रोटोकॉल का नाम है H T T P, hyper text transfer protocol. Web browser को लैपटॉप, डेस्कटॉप या मोबाइल पर इंस्टॉल किया जाता है। Web browser को इंस्टॉल करने के लिए हम लैपटॉप का यूज कर सकते हैं, डेस्कटॉप का यूज कर सकते हैं या फिर मोबाइल का यूज कर सकते हैं।
First web browser world wide web 1990 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा बनाया गया था। यह एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो पहला web browser था उसका नाम था वर्ल्ड वाइड वेब, जो कि 1990 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा बनाया गया था। यह पहला web browser था जिसको 1990 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा बनाया गया था। तो अभी हमने web browser का इंट्रोडक्शन समझा। Web browser मतलब एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो हमें वेबसाइट और वेब पेज ओपन करने की, डिस्प्ले करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। हम जो भी इंफॉर्मेशन इंटरनेट पर सर्च करते हैं और जो भी आउटपुट हमें दिखाया जाता है इंटरनेट पर सर्च करने के बाद, वह web browser पर ही शो किया जाता है। यूजर जब भी किसी वेबसाइट को ओपन करता है तो उस वेबसाइट का यूआरएल हम web browser के एड्रेस बार में टाइप करते हैं और web browser उस टाइप किए गए यूआरएल के आधार पर इंफॉर्मेशन को वेब सर्वर पर सर्च करता है, सेलेक्ट करता है और यूजर की स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देता है। तो यदि हमें अपने computer पर, लैपटॉप पर, मोबाइल पर इंटरनेट का उपयोग करना है, किसी इंफॉर्मेशन को सर्च करना है, तो उसके लिए हमारे पास कोई एक web browser का होना आवश्यक होता है। अभी हमने web browser का इंट्रोडक्शन समझा। अब हम कुछ बेसिक टाइप के जो web browser हैं जो सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं उनके नाम देखने वाले हैं। जैसे कि यहां पर पहला web browser है इंटरनेट एक्सप्लोरर या माइक्रोसॉफ्ट एज। माइक्रोसॉफ्ट एज जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है यह माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का प्रोडक्ट है जो कि विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ यूज किया जाता है। अब जो विंडोज के न्यू वर्जन आ रहे हैं उसमें माइक्रोसॉफ्ट एज नाम का web browser दिया गया है। पहले जो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के पुराने वर्जन थे उसमें यह browser आता था इंटरनेट एक्सप्लोरर के नाम से, लेकिन अब जो विंडोज के न्यू वर्जन है उसमें माइक्रोसॉफ्ट एज नाम से यह browser दिया गया है। तो इंटरनेट एक्सप्लोरर और माइक्रोसॉफ्ट एज दोनों ही माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाए गए हैं। एक दूसरा browser है यहां पर गूगल क्रोम। गूगल क्रोम जो कि सबसे अधिक उपयोग होने वाला browser है गूगल क्रोम, जिसको गूगल कंपनी ने बनाया है। और गूगल क्रोम का पहला वर्जन 2008 में लॉन्च किया गया था, 2008 में रिलीज किया गया था। यह आपसे Competitive Exam में पूछा जा सकता है कि गूगल क्रोम को किस कंपनी ने बनाया, तो इसका नाम यहीं पर दिख जाता हमें, गूगल क्रोम मतलब गूगल कंपनी ने बनाया है और इसका पहला वर्जन सन 2008 में रिलीज किया गया था। नेक्स्ट browser है Mozilla Firefox. Mozilla Firefox, Apple company का Safari browser, Opera, Netscape Navigator और मोज़ेक, यह सभी कुछ web browser के एग्जाम्पल हैं जिनका उपयोग करके हम Computer System पर, लैपटॉप पर वेबसाइट को या वेब पेज को ओपन कर सकते हैं। करंट टाइम पर मल्टीपल टाइप के web browser अवेलेबल हैं। हम किसी भी web browser का उपयोग करके किसी वेबसाइट या वेब पेज को अपने computer पर ओपन कर सकते हैं। Web browser के माध्यम से हम किसी टॉपिक को सर्च कर सकते हैं, अपलोडिंग कर सकते हैं, डाउनलोडिंग कर सकते हैं, ईमेल सेंड कर सकते हैं। तो इंटरनेट यदि हमें अपने computer पर, लैपटॉप पर उपयोग करना है, इंटरनेट की सर्विस का उपयोग करना है, तो हमें एक Web browser की आवश्यकता जरूर होती है। Web browser के माध्यम से ही हम इंटरनेट पर किसी इंफॉर्मेशन को सर्च कर पाते हैं, सिलेक्ट कर पाते हैं, डाउनलोड कर पाते हैं। सभी प्रकार के एग्जाम में web browser से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप इसको पढ़ें, समझें। आपका कोई प्रश्न है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।